प्रणाम, वेलकम टो राजमादवित्या वियार, अनलाइन क्लास, वोब यू आर सेफ और फाइन, तुड़े वी स्टार्ट दे चैप्टर वन, फॉंक्शन और पार्ट्स ओफ अपॉपूटर, ओके, आज हम चैप्टर वन जो हमारा है फॉंक्शन और पार्ट्स ओफ अपॉ पार्ट्स ओफ वो इन्पूट के लिए प्रोसेसिंग, स्टोरेज और आउट्पूट के लिए हम यूज करते हैं, तो यह रीए यू पिक्चर में आप देख रहे हैं कि यह सारे क्या है कॉम्पूटर के पार्ट्स हे हमारे, ओके, जैसे आप जानते ही हो कौन कौन है वो, इन्पूट, प्रोसेसिंग, स्टोरेज और आउट्पूट वो किस तरह से होता है, तो वो चलो हम डिटेल में चानते हैं, यह अल्रेडी जो है, वो हम स्टांडर्ट फोर्न में पढ़ चुके पर यह रिवाइस कर रहे हैं वापस के इन्पूट, प्रोसेसिंग, स्टोरेज अन्पूट किस सरह से होता है, फोर एक्जमबल दा फ्लोर मेल, ओके यह जो सारी प्रोसेस है वाँ फ्लोर मेल के थुरू अंडर्स्टांड करेंगे, तो अंडर्स्टांड तर्म इन्पूट, प्रोसेसिंग आउट्पूट, लेट अस तक ते एक्जमबल अफ फ्लोर मेल, केंज़िगा, शॉप्लोर फ्लोर मेल, फोलगे ऐक्जमबल देक्टर होता अंडर्स आर्सेस काता है, फ्लोर मील, ऑर सूर्स्टांड के दिशाने समय फूर्ट नीचे यह जो हमारी मॉडर है उसमें क्या होगा ग्राइडिंग को यहां पर भी है और लास्ट में यहां पर नीचे विश्द वार्टं में यह जो खूला बड़तर है हमारा फलोट वीच के लोठ पीसा के उठाओ विजा है ना हमने से ऑपर क्या डाला हमने यहां पी में हमारा नीचे अमें प्रोसेसिंग और नीचे लास्ट में हमें आउट्पूट मिलता है आउट्पूट मिलता है आउट्पूट में क्या मिलेगा फ्लोर मिलता है तूल बें हमारा आउट्पूट ओ के नाउट्पूट में अम्म the action of grinding the food grain into floor is processing और जो grinding होती है वो क्या है हमारा processing और लास्ट में हमें मिलता है फ्लोर वो क्या हमारा output ओके यहां पे हमें अल्रेडी यह द्रो करके दिया है इन्पूट प्रोसेसिंग और फूर ग्राइंड एन्पूट बेंगी और लास्ट में आउट्वूट इस तरह से दिफाइन करेंगे data entered into a computer is called input computer में जो हमारा data input होता है data हम enter करते हैं उसे क्या बोलेंगे input it could be numbers, letters, pictures और even sounds तो यह जो हमारा input data है वो किस तरह से हो सकता है maybe numbers, maybe letters, pictures और even हमारा कोई sound भी हो सकता है now number two program a set of logical instruction given to a computer to perform a task or work on the data is called program अब यह नया words आपके लिए कि what is a program तो program क्या है तो हम computer को instruction देते हैं जैसे कि हमने floor wheel में for example देखा कि funeral में हमने जो food डाला है food grain हमने input किये उसके बाद क्या करना है इसको grinding करना है तो जो grinding करना है जो information हम उसको देते हैं उसे बोलते हैं program जो information जो instruction हमें देनी है कि how to do work उसे work किस तरह से करना है उसे बोलेंगे program now next processing when the computer works on data according to instruction it is called processing अब क्या है जो data हमने input में डाला है उसके according जो उसको instruction मिली है उसके according वो work करता है उसे बोलेंगे processing now output information generated by processing data is called output information processing होने के बार जो आपको information मिलती है जो data मिलता है उसे क्या बोलेंगे output it is displayed by the monitor और printed by a printer तो यह जो हमारा output हमें मिला है वो हम monitor के उपर display होता है और page के उपर लेना है जो printer की help से हम उसकी print भी निखाल सकते है मतलब hard copy हमारे पास रख सकते हैं this means that a computer process input data with the help of a program to generate information output उसका meaning क्या है computer किस तरह से process करेगा input में जो data डाला है input data help to of a program help program to generate information input में data डालते program के according वो work करेगा process करेगा और last में देता है आपको output यहां पर देखो draw करके दिखाये हुआ input means data plus program processing according to program and last में अमारा output means information Okay, बटे गले और गले प्योद 2 वहां ज haven also گपके न.. पाइंगी वहां थे look into a program